बारिश के मौसम में कुरकुरे और करारे पकौड़े तो सभी को बहुत पसंद आते हैं और अगर ये पकौड़े moong dal के बने हो तो मज़ा दोगुना हो जाता है। गाइस, मैं आज आप लोगों के साथ moong dal के पकौड़ों की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। आप चाहें तो इन्हें moong dal के भजिए भी कह सकते हैं। ये बहुत बहुत टेस्टी लगते हैं और एकदम क्रिस्पी और करारे बन के तैयार होते हैं। आप इसकी आवाज़ सुन के समझ ही गए होंगे। तो चलिए आज मैं आप लोगों को स्ट्रीट स्टाइल मंगोड़ों की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये रेसिपी अगर आपको पसंद आती है तो आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। मैं हूं कल्पना और DABIS KITCHEN में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो गाइज़, यहाँ मैंने एक दो कटोरी मूंग की दाल ली है जिसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। अब हम इसे थोड़ी देर भिगोने के लिए रख देंगे, यानी कि आपको इसे दो घंटे के लिए भिगोने के लिए रख देना है। तो आपका समय बचाने के लिए मैंने इसे पहले ही भिगो के ले लिया है। गाइस, ये बहुत ही अच्छी तरह से फूल गई है। इसे चेक करने के लिए आप बीच में से इसे तोड़कर देख सकते हैं। अगर ये आसानी से टूट रही है मतलब ये बहुत ही अच्छी तरह से भीग गई है। अब एक छन्नी ले लीजिए और इसका सारा पानी निकाल दीजिए। पूरा पानी अगर आप निकाल देते हैं तो आपकी जो दाल होगी वो बहुत ही आसानी से पिस के तैयार हो जाएगी। मूंग की दाल के पकौड़े बनाना बहुत ही आसान है और आप इसे कम समय में भी बना के तैयार कर सकते हैं। आप चाहें तो मूंग की दाल को आधा घंटा कम समय में बनाना चाहते हैं तो आप थोड़ा सा इसमें गर्म पानी डाल दीजिए तो ये आधे घंटे में ही भीग के तैयार हो जाती है। और अगर आपके पास समय ज़्यादा हो तो आप इसे दो घंटे के लिए भिगो के रख दें तो ये बहुत ही आसानी से भीग जाती है। अब चलते हैं आप इसके आगे की प्रोसेस की तरफ। तो यहाँ मैंने एक मिक्सर ग्राइंडर का जार लिया है और सारी मूंग की दाल हमने इसमें डाल दी है। अब मैं यहाँ आपको एक ख़ास चीज़ बताने वाली हूँ। अगर आपको क्रिस्पी कुरकुरे चाहिए तो आप इसमें से थोड़ी सी दाल यानी कि चार से पाँच चम्मच दाल इस तरह से निकाल लें अलग कटोरी में। मैं आपको बाद में बताऊंगी कि मैं इसका क्या करने वाली हूँ, जिससे आपके मंगोड़े बहुत ही कुरकुरे बन के तैयार होंगे। तो गाइज़, अब हमें इसमें कुछ भी नहीं डालना है, ना मैं इसमें अदरक लहसुन वगैरह कुछ नहीं डाल रही हूँ। मैं इसे फ़ाइन पेस्ट बना के तैयार करूँगी, ना ही इसे हम बहुत ज़्यादा बारीक करेंगे, बस हमें इस तरह से इसका टेक्सचर चाहिए। तो आपको मूंग की दाल को इसी तरह से पीस के तैयार कर लेना। अब इसे शिफ्ट कर लीजिए एक बाउल में। तो गाइज़, मैंने यहाँ इसे एक बाउल में शिफ्ट कर लिया। बाकी सारी चीज़ें हम यहीं पर इसी के अंदर मिक्स करेंगे। मसाला मिलाने से पहले आपको एक छोटी सी ट्रिक्स को फॉलो करना है। तो गाइज़, यहाँ आपको मिक्सर ले लेना है और उसके बाद इसे अच्छे से फेंट लेना है। बैटर को जितना अच्छा आप फेंटते हैं उसके अंदर एक एयर जनरेट होती है और एयर जनरेट होने से हमारा जो बैटर होता है वो सॉफ्ट हो जाता है और हल्का हो जाता है, जिससे हम जो भी मसाले वगैरह इसके अंदर मिलाते हैं वो बहुत ही आसानी से इसके अंदर मिक्स हो जाते हैं और आपको इसके अंदर सोडा डालने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ती। अब जब हमने इसे फेंट लिया तो इसे रख दीजिए एक साइड में और रख लीजिए एक पैन। इसमें मैंने डाल दिया है दो चम्मच के बराबर सौंफ और दो चम्मच ही मैं यहाँ डाल रही हूँ धनिया और खड़ा धनिया है और साथ ही हम डाल देंगे एक चम्मच काली मिर्च, एक चम्मच जीरा। इन सभी को हम अच्छे से भून लेंगे। तो गाइस ये खड़े मसाले हैं और ये जो मुंगोड़े हम बना रहे हैं इसका फ्लेवर ये और भी बढ़ा देते हैं। इसी तरह से आपको खड़े मसाले अच्छे से सेक लेने हैं और सेकने के बाद हम इसे दरदरा पीस के तैयार करेंगे। आप चाहें तो इसे मिक्सर ग्राइंडर में भी पीस के तैयार कर सकते हैं, नहीं तो आप इसे इस तरह से जैसे मैंने कूटने वाले लिया है और उसके अंदर इन्हें डाल दिया और मैं इसे दरदरा कूट के तैयार कर लूँगी। दरदरा सा कूटा हुआ मसाला भी हमारा तैयार हो गया है। अब इसे हम एक कटोरी में शिफ्ट कर लेते हैं और मैं इसे आपको पास से दिखाऊंगी कि ये किस तरह से कूट के तैयार हुआ। और जब इसका जो स्वाद है वो बहुत ही ज़बरदस्त आता है मुंगोड़ों के अंदर। अब आपको ले लेना है बेटर और उसके अंदर वो जो दाल हमने अलग से बचा कर रखी थी वो हम इसमें मिक्स कर देंगे, जिससे हमारे जो मुंगोड़े होंगे वो क्रंची बन के तैयार होंगे। तो गाइज़ यहाँ अब आपको मसाला मिक्स कर देना है जो आपने कूट के तैयार किया है, यानी कि पीस के तैयार किया है। और साथ ही हमने इसमें डाल दी है बारीक चॉप की हुई अदरक। ऑनियन बिल्कुल ऑप्शन है, अगर आप चाहें तो डालें, नहीं तो आप उसे स्किप कर सकते हैं। फिर डाल दीजिए हरी मिर्ची और ढेर सारा हरा धनिया, कुटी हुई लाल मिर्च, बहुत टेस्टी लगती है इसके अंदर। अब डालना है आपको यहाँ चावल का आटा। आप चाहें तो चावल का आटा यूज़ कीजिए या फिर बेसन। और डाल दीजिए साथ में हींग। हींग का फ्लेवर बहुत ही अमेजिंग आता है इस रेसिपी में। और नमक स्वाद अनुसार। और थोड़ा सा फ्लेवर और बढ़ाने के लिए मैंने इसमें डाला है एक चम्मच के बराबर अमचूर पाउडर। तो गाइस इससे इसका जो मसाले का जो टेस्ट है बहुत ही चटपटा और मसाले मज़ेदार होता है। तो आपको बहुत पसंद आने वाली ये रेसिपी, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। सभी चीज़ें हमने इसमें डाल दी हैं और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो गाइस मसाला हमारा बिल्कुल रेडी हो गया है, बैटर रेडी हो गया है तलने के लिए। तो चलिए पहले ही कढ़ाई रख लेते हैं ताकि वो अच्छे से गर्म हो जाए उसका तेल। तो मसाले को भी हम अच्छे से फेंट लेंगे। गाइस मैं यहाँ आपको एक ख़ास टिप्स देना चाहूँगी, जब भी आप नमक इसमें ऐड करें, जब आप पकौड़े तलने जा रहे हों तभी इसमें नमक ऐड करें, नहीं तो नमक बहुत जल्दी अपना पानी छोड़ने लग जाता है और बैटर आपका बिल्कुल पतला हो जाएगा। इसी थिकनेस से हमें बैटर को बना के तैयार करना है। तो चलिए अब मैं आपको डाल के भी बता देती हूँ कि पकौड़े हमारे किस तरह से डलेंगे और किस तरह से ये तल के तैयार होंगे। बस इस तरह से आपको थोड़ी-थोड़ी दूर में बैटर को डालते जाना है और इन्हें बिल्कुल भी चलाना नहीं है। जब आप इसे चलाएंगे तो जब ये पूरा एक लेयर इसकी नीचे से हल्की सी सिक जाए, उसके बाद आप इन्हें अलट पलट मध्यम फ्लेम पर करते जाएं। बीच बीच में इसकी फ्लेम को थोड़ा कम और थोड़ा ज़्यादा करें। उसके बाद ये बहुत ही अच्छे से कुरकुरे बन के तैयार होंगे, अंदर से सॉफ्ट और बाहर से क्रंची। मैं आपको पास से इसका टेक्सचर भी दिखाती हूँ कि ये कितने अच्छे बन के तैयार हो रहे हैं। तो गाइज़ इस तरह से आपको इन्हें तल के तैयार कर लेना, अलट पलट करते जाइए और जब तक इसका एक अच्छा सा कलर नहीं आ जाता तब तक इन्हें तल लीजिए और उसके बाद इन्हें एक प्लेट में निकालते जाइए। तो गाइज़ ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं। एक बार इस रेसिपी को प्लीज़ मेरे तरह से ज़रूर ट्राई कीजिए और आपको अगर ये पसंद आती है तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए। साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कीजिए ताकि आने वाली वीडियो की जो नोटिफिकेशन है सबसे पहले आपको मिले। तो गाइज़ ये इंदौर की बहुत ही फेमस रेसिपी है जो आपको बहुत पसंद आएगी। आपने सुना होगा इंदौर में पोहे फेमस है और साथ में ये मंगोड़ों की रेसिपी भी बहुत फेमस है और इसकी आवाज़ सुन के आप समझ ही गए होंगे कि ये कैसे बन के तैयार हुए हैं। अब डाल दीजिए दूसरा पैट पार्ट, जो मैं दूसरा भी इसी में इसी तरह से डालती जाऊंगी और सभी मंगोड़ों को तल के तैयार कर लूँगी। आप चाहें तो इसे छिलके वाली दाल से भी बना के तैयार कर सकते हैं, बहुत टेस्टी लगते हैं। तो गाइस ये जो दूसरा बैच हमने डाला था वो भी हमारा तल के तैयार हो गया है। इसी तरह से आपको सभी बैच को तल के तैयार कर लेना है और गरम-गरम सर्व कर लेना है। तो गाइस आपको इसकी आवाज़ सुनाती हूँ, एकदम क्रिस्पी और क्रंची बन के तैयार हुए हैं। यहाँ मैं डाल रही हूँ जीरा मंद, जो इसका टेस्ट और भी बढ़ाएंगे और बहुत मज़ेदार लगेंगे। आवाज़ आपको पसंद आए तो गाइस रेसिपी पसंद आती है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही मज़ेदार चटनी भी सर्व कीजिए। ये चटनी ना हो तो आप इसे सॉस के साथ भी सर्व कर सकते हैं, ये बहुत ज़बरदस्त लगते हैं खाने में। तो गाइस रेसिपी कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। आपके अपने चैनल DABIS KITCHEN को आप इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। Thank you for watching.